इस समारोह में प्रमुख रूप से उपस्थित Maharashtra के राज्यपाल श्री भगत सिंह कोश्यारी जी, Maharashtra के मुख्यमंत्री श्री उद्धव ठाकरे जी, उप मुख्यमंत्री श्री अजीत पवार जी, प्रदेश के सार्वजनिक बांधकाम विभाग मंत्री श्री अशोक चौहान जी, जनप्रतिनिधियों, गणमान्य अतिथिगण, देवी और सज्जनों, मुंबई राजभवन के नूतन दरबार हॉल के उद्घाटन के इस शुभ अवसर पर मैं Maharashtra की जनता और सरकार को बधाई देता हूं। Maharashtra के लोगों और यहाँ की धरती में जरूर कुछ ऐसी खासियत है जो मुझे बार-बार यहाँ खींच लाती है। इस बार की यात्रा सहित मैं पिछले साढ़े चार वर्षों में लगभग बारह बार बारह बार Maharashtra आ चुका हूँ। आप सभी Maharashtra के लोगों से यदि कोई आपके राज्य के नाम की उत्पत्ति या अर्थ पूछे तो आपको भाषा विज्ञान और इतिहास में जाने की जरूरत नहीं है।
काय? नाही, हे राजभवनचं आहे, बरोबर ना?
आपका हृदय ही आपको सीधा सा उत्तर देगा, आमचा Maharashtra यानी महान राष्ट्र, अर्थात भारत का एक महान राज्य और क्षेत्र।
हां. नाही नाही नाही, जनरल याच्यासाठी का म्हणजे
Maharashtra की महानता के इतने अधिक आयाम हैं कि उनका जितना वर्णन किया जाए वो कम है।
यांच्यासाठी ना
यदि केवल Maharashtra की विभूतियों का नाम गिनाया जाए तो ऐसी सूची का अंत नहीं होगा।
व्यवस्था केलं तर ऐकलं होतं मला लक्ष नाही. हां.
चाहे वो शिवाजी महाराज हों, संत एकनाथ, संत तुकाराम, संत ज्ञानेश्वर, महात्मा ज्योतिबा फुले, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव आंबेडकर और डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जैसी अनेक विभूतियों में Maharashtra की महानता का ऐसा विशाल प्रवाह दिखाई देता है, जिसकी धाराएं तो अनेक हैं, लेकिन सबका उद्देश्य मानव जीवन की ऊंचाई हासिल करना रहा है।
हा आहे पण ते हे डेंगे सगळे गेले ना, त्याच्यानंतर मला वाटतं हे केलेलं असेल काही केलेलं जनरल स्टाफसाठी ते पण आहे.
Maharashtra अध्यात्म की भूमि भी है और अन्याय के विरुद्ध वीरतापूर्ण संघर्षों की धरती भी। यह देशभक्तों की भूमि भी है और भगवत भक्तों की भी। यह राज्य भारत का प्रमुख आर्थिक केंद्र भी है और सांस्कृतिक भी। चाहे अजंता एलोरा की गुफाओं में प्राप्त कला की ऊंचाई हो या पश्चिमी घाट का प्राकृतिक सौंदर्य, Maharashtra में प्रतिभा व प्रकृति दोनों का प्रचुर वरदान दिखाई देता है।
आहे व्यवस्था, ते त्याच्यासमोर आहे, पण ते बेसमेंट टाईप आहे तिकडे ते
यहाँ के लोगों का अतिथि सत्कार भी प्रसिद्ध है। ऐसी अनेक विशेषताओं के कारण मेरे लिए ही नहीं, देश विदेश के असंख्य लोगों के लिए Maharashtra की बार बार यात्रा करने का आकर्षण बना रहता है।
साईड वगैरे वरती जास्त पत्ते वगैरे वाढतात. हा त्यांचं बेसमेंट आहे.
देवी और सज्जनों, लेकिन इस बार की यात्रा में मुझे एक शून्यता का एहसास भी हो रहा है. एक सप्ताह पूर्व हम सबने अपनी प्रिय लता दीदी को खो दिया. उनके जैसी महान प्रतिभा सदियों में एक बार ही जन्म लेती है. लता जी का संगीत अमर है, जो सभी संगीत प्रेमियों को सदैव मंत्रमुग्ध करता रहेगा. साथ ही उनकी सादगी और सौम्य स्वभाव भी स्वभाव की स्मृति भी लोगों के मानस पटल पर अंकित रहेगी. मुझे निजी तौर पर उनका स्नेह मिलता रहा. उनका जाना मेरे लिए एक व्यक्तिगत क्षति भी है. देवी और सज्जनों, देश की स्वाधीनता के पचहत्तर वर्ष पचहत्तरवें वर्ष में मनाए जा रहे आज़ादी का अमृत महोत्सव के दौरान इस राजभवन के नूतन दरबार हॉल का उद्घाटन करके मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है. मुझे ये जानकर खुशी हुई कि हेरिटेज बिल्डिंग की विशेषता को बचाए रखते हुए भी ये नवनिर्माण किया गया है. परंपरा को बचाए रखते हुए समय की मांग के अनुसार आधुनिकता का वर्ण करना विवेकपूर्ण होता है. नई सुविधाओं से युक्त इस दरबार हॉल के निर्माण के लिए मैं राज्यपाल महोदय, राज्य सरकार के प्रतिनिधियों और सभी संबद्ध अधिकारियों की सराहना करता हूं. राष्ट्रपति भवन की तरह यह राजभवन भी आज के युग में विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के जनमानस की आशाओं और आकांक्षाओं का संवैधानिक प्रतीक बन चुका है. इसका इतिहास भले ही अंग्रेजी उपनिवेश के महत्व से जुड़ा हो, इसका वर्तमान और भविष्य Maharashtra और पूरे देश की गौरव यात्रा से जुड़ा है. आज से लगभग ढाई वर्ष पहले अगस्त दो हज़ार उन्नीस में मुझे इस राजभवन के अंडरग्राउंड बंकर म्यूजियम का उद्घाटन करने का अवसर भी प्राप्त हुआ था. उस म्यूजियम में लोगों को राजभवन से जुड़ी रोचक जानकारियां उपलब्ध होती हैं. जिस राजभवन में स्वाधीनता के पहले जनसाधारण को आतंकित करने वाली औपचारिकता तथा आन बान शान की परंपरा थी, वहां आज श्री भगत सिंह कोश्यारी जैसे भारत की धरती और हमारी परंपरा की जड़ों को अपनी सेवा से सिंचित करने वाले राज्यपाल का आवास और कार्यालय भी है. देवी और सज्जनों, हमारे संविधान के अनुसार हम भारत के लोग देश की संप्रभुता के आधार हैं. दरबार हॉल के उद्घाटन के इस समारोह को मैं भारत की स्वाधीनता और लोकतंत्र के उत्सव के रूप में देखता हूँ. जनता सर्वोपरि है और मुझे विश्वास है कि राजभवन सहित दरबार हॉल भी लोक कल्याण की गतिविधियों का एक प्रभावी केंद्र बनेगा.
स्वाधीनता प्राप्ति के पहले तक दरबार शब्द राजशाही से जुड़ा था, लेकिन आज का दरबार लोकशाही से संबद्ध है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में सुशासन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष है पारदर्शिता। दरबार का आधुनिक स्वरूप पारदर्शिता को बढ़ावा देता है। दरबार की व्यवस्था में ना तो कोई व्यक्तिगत बात होती है और ना ही कोई गोपनीय बात होती है। जो भी बात होती है वह पारदर्शी तरीके से सबकी उपस्थिति में, सबके साथ सार्वजनिक रूप से होती है। जनसेवकों द्वारा जनता दरबार के माध्यम से लोगों से जुड़ने का तरीका प्रचलित होता जा रहा है। इस प्रकार नए संदर्भ में यह नया दरबार हॉल हमारे नए भारत, नए Maharashtra और हमारे जीवंत लोकतंत्र का नया प्रतीक है। देवियों और सज्जनों, दरबार हॉल के इतिहास और वर्तमान से जुड़ी ऑडियो विजुअल फिल्म को देखकर रोचक और महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई. साथ ही मेरे निजी जीवन से जुड़ी कुछ यादें भी मेरे मानस पटल पर उभरने लगी. उच्चतम नैतिक आदर्शों पर आधारित राजनीति के पक्षधर और असाधारण प्रशासनिक क्षमता के लिए जाने जा, जाने वाले श्री मोरारजी देसाई का बम्बई राज्य के मुख्यमंत्री पद के लिए शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन राजभवन के इसी दरबार हॉल में हुआ था. इसे मैं अपना सौभाग्य मानता हूं कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री मोरारजी देसाई ने मुझे अपने निजी सचिव के रूप में कार्य करने का अवसर प्रदान किया था. देवियों और सज्जनों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Maharashtra में ही बाबा साहब डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर की जीवन यात्रा से जुड़े मुंबई, नागपुर और रत्नागिरी में स्थित है. यह मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि कल मुझे रत्नागिरी जिले में स्थित बाबा साहब के पैतृक गांव आंबडवे जाने तथा उनके स्मारक पर स्मारक पुष्पांजलि अर्पित करने का अवसर प्राप्त हो रहा है. दो माह पूर्व मुझे Maharashtra के श्री छत्रपति शिवाजी महाराज की राजधानी रायगढ़ दुर्ग में जाकर उनके समाधि स्थल पर उनकी पूर्ण स्मृति को नमन करने का अवसर भी मिला था. शिवाजी महाराज ने लगभग तीन सौ पचास वर्ष पहले इसी क्षेत्र में देश प्रेम और स्वाभिमान की ज्योति प्रज्वलित की थी. उस ज्योति के प्रकाश के बल पर बाद में पूरे देश में मराठा राज्य का अभ्युदय हुआ. आज भी Maharashtra अनेक महत्वपूर्ण मापदंडों पर देश के अग्रणी राज्यों में है. मुंबई का यह राजभवन Maharashtra के अग्रणी राज्य होने का साक्षी रहा है और रहेगा. मैं अंत में सभी महाराष्ट्रवासियों को इस नए दरबार हॉल के उद्घाटन की बधाई देता हूं और आप सबके उन उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं. धन्यवाद. जय हिंद.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.